इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले कि फॉर्म टेन ही यहाँ पे जो कि अरियर का फॉर्म होता है असेसमेंट ईयर तेईस और चौबीस के लिए यहाँ पे कैसे फाइल करना है। तो देखिए अभी ज़्यादातर क्या हो रहा है, जितने भी आर्मी और डिफेंस वाले लोग थे उनको ज़्यादातर क्या हो रहा है, अरियर इस साल यहाँ पे मिला है, जो भी अलाउंसेस वगैरह होते थे, तो उसकी वजह से उनका टीडीएस यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कट चुका है। अब आप अपना टीडीएस यहाँ पे अगर वो रिफंड लेना चाहते हैं तो उनको एक टैक्स का रिलीफ चाहिए होगा, जो केवल फॉर्म टेन ई के थ्रू यहाँ पे पॉसिबल है। तो इस वीडियो के अंदर गाइस मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कैसे आप यहाँ पे फॉर्म का जो फॉर्म टेन ई होता है, बेसिकली जो टैक्स रिलीफ का फॉर्म होता है, उसको आपको कैसे फाइल करना है, कैसे आपको कैलकुलेशंस वगैरह करनी है। साथ में गाइस बताना चाहूँगा, अगर आप लोगों को एक टैक्स एक्सपर्ट के माध्यम से अपने टीडीएस का रिफंड का क्लेम वगैरह कराना हो या टैक्स फाइलिंग करानी है एकदम अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर, तो उसकी लिंक भी आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो पहले गाइस बात करते हैं कि आखिर ये एरियर होता क्या है। कि मान लीजिए असेसमेंट ईयर बाईस और तेईस के अंदर आपकी सैलरी जो तीन लाख रुपए थी, तब कभी भी आपका टीडीएस वगैरह नहीं कटा करता था। लेकिन अभी गाइस क्या हुआ, मान लीजिए असेसमेंट ईयर तेईस और चौबीस के अंदर आपको एक साथ सात लाख रुपए मिल गए तीन लाख रुपए की जगह, जबकि आपकी जो सैलरी है वो चार से पाँच लाख रुपए के आसपास होनी चाहिए थी और आपका कोई भी टीडीएस यहाँ पे नहीं कटना था। लेकिन गाइस ये जैसे आपको सात लाख आठ लाख रुपए मिले तो उसके बदले में यहाँ पे गवर्नमेंट ने आपका तीस से पैंतीस हजार रुपए का टीडीएस और काट लिया। अब आप इस यहाँ पे तीस से पैंतीस हजार रुपए को अगर आप रिफंड क्लेम करना चाहते हो तो आपको फॉर्म टेन ही फाइल करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे मैं एग्जाम्पल के साथ में बताना चाहूंगा, जैसे कि आपके पास में ये फॉर्म सिक्सटीन होगा जिसके अंदर आप पार्ट बी आप देख सकते हैं। इसके अंदर यहाँ पे जो ग्रॉस सैलरी वो आठ लाख रुपए का है। लेकिन जैसे गाइस आप अपने पेज नंबर तीन के ऊपर जाएंगे गाइस यहाँ पे आपको ब्रेकअप दिखाई देगा आपके एरियर्स का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उन्नीस बीस के अंदर इनको बाईस हजार रुपए का यहाँ पे अरियर था, वो इस साल यहाँ पे मिला है। बीस इक्कीस का जो बासठ हजार रुपए का अरियर था वो इनको इस साल मिला है, और इक्कीस बाईस का भी अस्सी हजार रुपए का जो अरियर था वो इनको इस साल मिला है, जिसकी वजह से इनकी सैलरी बढ़ गई और उसकी वजह से इनका पैंतीस हजार रुपए का टीडीएस कट चुका है। अब गाइस जो फॉर्म टेन ही है उसको फाइल करना काफी ज्यादा आसान होता है। आपको Income Tax फॉर्म के अंदर जाना होता है, फाइल Income Tax फॉर्म, और गाइस यहाँ पे आपको सेकंड नंबर के ऊपर फॉर्म टेन ही मिल जाता है। लेकिन देखिए इसकी आपको कैलकुलेशन यहाँ पे करनी होती है। तो पहले यहाँ पे आपको असेसमेंट तेईस और चौबीस सेलेक्ट करना है, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है, लेट्स गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में गाइस आपको फर्स्ट ऑप्शन चूज करना है एरियर का, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। So guys personal information confirm करने के बाद में आपको ये पूरी की पूरी टेबल भरनी पड़ती है। अब यहाँ पे कैलकुलेशन कैसे होती है उसके लिए मैं आपको एक सुपर ईजी यहाँ पे कैलकुलेटर जो है प्रोवाइड करने वाला हूँ। इस कैलकुलेटर की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ये एक्सेल बेस भी होगा और जो लोग मोबाइल से इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए गूगल शीट भी मैं प्रोवाइड कर दूंगा। सो देखिए गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे जो ऑरेंज कलर की सेल्स दी गई है उसी के अंदर केवल आपको अपना डेटा सिंपली तरीके से फिलअप करना है। तो गाइस सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे पूछेगा फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस के अंदर टोटल इनकम कितनी है एक्सक्लूडिंग द arrears. सो देखिए गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली गाइस आपको अपना फॉर्म सिक्सटीन खोलना है। यहाँ पे गाइस पार्ट बी के अंदर आपकी टोटल इनकम दी गई है। जी हाँ, टोटल इनकम गाइस आपकी डिडक्शन घटाने के बाद में आती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी यहाँ पे टोटल इनकम दी गई है और यही इनकम आप अपना जब अपना आईटीआर वगैरह फाइल करेंगे तब भी यहाँ पे इसी तरह से आप डालने वाले हैं।
और इसी तरह से डिडक्शन जब आप क्लेम वगैरह कर लेंगे तो आपकी टोटल इनकम यहाँ पे कुल मिला के यही आने वाली है। सो गाइस अभी राइट now यहाँ पे टोटल इनकम six zero six zero four zero के समथिंग यहाँ पे दिया हुआ है। अब गाइस उसमें से मुझे सिंपली यहाँ पे अरियर घटाना है, तो मैं क्या करूंगा, सिंपली यहाँ पे इक्कीस और बाईस का अमाउंट, बीस और इक्कीस का अमाउंट और उन्नीस और बीस का अमाउंट, इन तीनों को यहाँ पे मैं ऐड कर लूंगा और उसको मैं सिंपली टोटल इनकम में से यहाँ पे घटा दूंगा। गाइस घटाने के बाद में सिंपली मेरा four zero four one four one का ये अमाउंट यहाँ पे सिंपली तरीके से आ जाता है। अब गाइस क्या करना है, आपको ये जो तीनों अरियर्स के यहाँ पे अमाउंट दिए गए हैं, जैसे कि फाइनेंशियल ईयर उन्नीस सौ बीस के अंदर दिया हुआ है बाईस हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये, तो मैं फाइनेंशियल ईयर उन्नीस सौ बीस के अंदर जाऊंगा तो यहाँ पे अरियर ऑफ द सैलरी का आपको कॉलम मिल जाता है, यहाँ पे आपको सिंपली अरियर का अमाउंट डालना है। ऐसे बीस इक्कीस के अंदर बासठ हज़ार पाँच सौ तिरासी दिया हुआ है तो वैसे डालना है, और इक्कीस बाईस के अंदर आपको अस्सी हज़ार नौ सौ इकतालीस दिया हुआ है तो वो अमाउंट आपको डालना है। तो कुल मिला के एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये का आपका अरियर बनता है और ऑलरेडी मैं इसको टोटल इनकम में से यहाँ पे घटा चुका हूँ। अब गाइस बात करते हैं ये पिछले वाले जो तीन आपके ईयर है इसकी टोटल इनकम आपको कैसे डालनी है। या तो आप अपना फॉर्म सिक्सटी निकाल सकते हो पिछले तीन सालों का, अगर ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, अगर आप रेगुलर एक आईटीआर वगैरह फाइल करते हो तो बेस्ट तरीका क्या है, आप अपने सिंपली पोर्टल के अंदर जाओ और जब भी जो भी असेसमेंट ईयर है उसका सिंपली डाउनलोड रिसिप्ट कर लो। तो गाइस रिसिप्ट को डाउनलोड करने के बाद में क्या होता है, एक तरह का एक पीडीएफ फॉर्म खुलता है, इसी के अंदर आपकी यहाँ पे आपको अपनी टोटल इनकम दिख जाती है। जी हाँ, तो यहाँ पे एग्जैक्टली जो टोटल इनकम दी गई है उसी को गाइस आपको इन तीनों सालों के अंदर यहाँ पे फिलअप करना है। तो गाइस मैंने इसी तरीके से सिंपली तीनों सालों के अंदर अपनी जो भी टोटल इनकम है वो यहाँ पे मैंने फिलअप कर दी है। अब गाइस इस कैलकुलेटर का आप यहाँ पे मैजिक देखेंगे, आप देख सकते हैं पैंतीस हजार जीरो सत्तावन रुपए का हमारा टीडीएस कटा हुआ है। तो जैसे यहाँ पे आप जो फिगर्स मैं बता रहा हूँ आपको उसी तरीके से डालेंगे तो लास्ट में यहाँ पे आपको टोटल टैक्स का रिलीफ दिख जाने वाला है। आप देख सकते हैं थ्री फाइव जीरो फाइव सिक्स का यहाँ पे आपको रिलीफ दिख जाता है। तो अल्टीमेटली ये पूरा का पूरा टीडीएस का रिफंड का अमाउंट आप यहाँ पे क्लेम कर पाएंगे। अब गाइस हमें यहाँ पे बेसिकली ये ऑनलाइन जो है अरियर सैलरी का पूरा ये जो है टेबल हमें फिलअप करना है और जो कैलकुलेटर है उसकी वजह से ये सारी चीजें यहाँ पे प्रिपेयर हो चुकी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एनेक्सचर वन आपको मिल जाने वाला है। तो यहाँ पे जिस तरीके से जो जो अमाउंट दिए हुए आपको सिंपली यहाँ पे कॉपी पेस्ट करना है। For an example total income four four zero one four one दिया हुआ है, इतना ही अमाउंट हमें वहां पे डालना है। उसके बाद में कहीं सैलरी का अरियर का अमाउंट दिया हुआ है तो उसके लिए हमें यहाँ पे नीचे जाना है। यहाँ पे आपको टेबल ए मिलेगा, ऐड डिटेल्स के ऊपर सिंपली आपको क्लिक करना है और इसी एक्सेल शीट के अंदर आप सेकंड पार्ट में देखेंगे यहाँ पे आपको टेबल ए मिल जाने वाली है। तो गाइस यहाँ पे उन्नीस बीस में आप देख सकते हैं जो अमाउंट यहाँ पे आपको दिया हुआ है वही सिंपली आपको कॉपी पेस्ट करना है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मैंने यहाँ पे सिंपली उन्नीस सौ बीस चूज कर लिया, टोटल इनकम में आप देखेंगे चालीस हज़ार पाँच सौ डाला हुआ है तो उतना ही अमाउंट मैंने यहाँ पे इंसर्ट कर दिया। उसके बाद में देखेंगे अरियर बाईस हज़ार तीन सौ पचहत्तर का दिया हुआ है तो उतना ही अमाउंट मैंने यहाँ पे इंसर्ट कर लिया। उसके बाद में देखेंगे guys tax on total income, कोई भी टैक्स नहीं बन रहा और यहाँ पे भी कोई टैक्स नहीं बन रहा, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं और यहाँ पे भी जीरो जीरो दिया हुआ है। तो इस तरह से मैं इसको सिंपली ऐड करा दूंगा। गाइस आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे अपने तीनों सालों का ऐड करा दिया जिस तरह से यहाँ पे कैलकुलेटर के अंदर दिया हुआ था। और आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली हमारा पैंतीस हज़ार जीरो छप्पन का यहाँ पे टैक्स रिलीफ यहाँ पे बन चुका है। अब गाइस इस रिलीफ को जैसे यहाँ पे मैं अवेल करूंगा आईटीआर फाइलिंग के अंदर, मेरा पूरा टीडीएस का यहाँ पे रिफंड जो है कैलकुलेट होकर आ जाएगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ आगे। इसको आपको सिंपली सेव करना है और एक ओटीपी डाल के सिंपली आपको वेरीफाई कराना पड़ेगा। गाइस आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, जब अपनी आईटीआर फाइल करेंगे तो लास्ट वाला जो पेज होगा तो यहाँ पे आपको relief under section 89 simply तरीके से मिल जाता है। और इसके लिए हम लोगों ने फॉर्म 10 ही ऑलरेडी यहाँ पे फाइल कर दिया है। तो जितना अमाउंट भी आपका टैक्स रिलीफ का था, जैसे आप यहाँ पे पूरा अमाउंट डालेंगे ऑटोमेटिकली आपका पूरा का पूरा टीडीएस का रिफंड यहाँ पे बन के सिंपली तरीके से आ जाता है। सो गाइस इस तरह से आप स्टेप बाय स्टेप बहुत ही आसान तरीके से फॉर्म 10 ही यहाँ पे फाइल कर सकते हैं। थोड़ी सी यहाँ पे आपको बेसिक नॉलेज वगैरह चाहिए और मैं आप लोग को हाईली रिकमेंड करूंगा, अगर आपको बिल्कुल भी इसके बारे में आइडिया नहीं है तो आपको हमेशा एक टैक्स कंसल्टेंट की यहाँ पे मदद लेनी चाहिए ताकि ताकि फ्यूचर वगैरह के अंदर आपको नोटिस वगैरह कुछ भी ऐसा ना मिल सके। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर गाइस आपको कोई भी कंसल्टेंसी चाहिए उसकी लिंक भी आपको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। Thank you guys, thank you very.